डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये Class 6 का हिंदी बुक है, चैप्टर 1 है और इस चैप्टर का नाम है प्रार्थना। सबसे पहले हिंदी बुक या इंग्लिश बुक हो तो उसमें एक पोएम दिया रहता है और जिसमें भगवान से प्रार्थना किया जाता है। तो यहाँ पे भी इसी प्रकार का पहला चैप्टर दिया हुआ है और इसमें भगवान से प्रार्थना किया गया है। तो आइए हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। हम असत्य से बचें, सत्य पर चलें, प्रभो ऐसा वर दो, अंधकार से हमें उबारो, ज्योतिर्मय मानस कर दो। इसका अर्थ है, यहाँ पे कवि बतला रहे हैं, इस कविता की जो पंक्ति है ये लिया गया है हिंदू धार्मिक ग्रंथ उपनिषद से लिया गया है। इन पंक्तियों में परमपिता परमेश्वर से प्रार्थना किया गया है कि हे ईश्वर, हमें असत्य मार्ग पर चलने से बचा लो। असत्य क्या है? ये सांसारिक चीज़ें जो लुभाते हैं हमें और हमें ईश्वर से दूर ले जाते हैं, यही असत्य है। हे ईश्वर, हमें सत्य की मार्ग पर ले चलो, हमें ऐसा वरदान दो कि अंधकार रूपी अज्ञान से बाहर निकल सके। इस अंधकार से हमें बाहर निकालो, हमारे मन में, हृदय में ज्ञान रूपी प्रकाश भर दो। इस तरह से कवि प्रार्थना कर रहे हैं ईश्वर से। और अगली पंक्ति है, विजय मृत्यु पर प्राप्त हमें हो, देव अमरता का दो दान, सत्य मार्ग पर चलकर पाएं अमर ज्योति का नया विहान। आगे कवि यहाँ पे कहते हैं, हे प्रभु, हमें ऐसा वरदान दो कि मृत्यु पर विजय प्राप्त कर सके। जो यहाँ जन्म लेता है उसकी मृत्यु तो निश्चित है। यहाँ कहने का अर्थ यह है कि हम इतने ज्ञानी हो जाएं कि हमें मृत्यु का भय ना हो। मृत्यु पर विजय प्राप्त करने का यही अर्थ होता है कि मृत्यु का भय समाप्त हो जाए। हे ईश्वर, हमें अमरता का वरदान दो, सत्य मार्ग पर मैं चल सकूं, अर्थात तुम्हारे बताए हुए मार्ग पर चल सकूं। सत्य मार्ग वही होता है जो ईश्वर के द्वारा बताया गया मार्ग होता है। और तुम्हारे बताए हुए कार्य को पूर्ण कर संसार में एक नया सवेरा ला सकूं, संसार में कल्याणकारी बदलाव ला सकूं। इस प्रकार से कवि प्रार्थना कर रहे हैं ईश्वर से। और इसके आगे अंतिम चार पंक्तियां दिया हुआ है, शांति और सुख मिले सभी को, सबका जीवन मंगलमय हो, नहीं दुखी कोई भी जन हो, नहीं किसी को कोई भय हो। अंतिम पंक्तियों में कवि कह रहे हैं कि हे प्रभु, सबके जीवन में शांति हो, सबको सुख मिले, सबका जीवन खुशियों से भर जाए। हे ईश्वर, किसी भी व्यक्ति के जीवन में कोई दुख ना हो और ना ही किसी के जीवन में किसी प्रकार का भय हो, ना किसी प्रकार का दुख दर्द हो। कवि ईश्वर से सभी लोगों के लिए यही कामना करते हैं। तो यहाँ पे यह पोयम समाप्त हो गया है। छोटा सा पोयम है, आप इसको आसानी से याद कर सकते हैं। इसमें क्या क्वेश्चन दिया हुआ है, यहाँ पे ये दो बच्चे जो हैं प्रार्थना कर रहे हैं ईश्वर से।
फर्स्ट नंबर में यहाँ पे दिया हुआ है शब्दार्थ, जिसमें हिंदी का शब्दार्थ दिया हुआ है, जिसमें इंग्लिश भी दिया हुआ है। और क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पे उत्तर देने के लिए कह रहा है। तो यहाँ पे कम से कम क्वेश्चन दिया गया है, तीन क्वेश्चन मात्र दिया गया है और यहाँ पे एक भाव स्पष्ट करने के लिए कहा गया है। फोर नंबर में इस कविता का मूल भाव अपने शब्दों में लिखने के लिए कहा गया है। तो यहाँ पे जिस प्रकार से मैंने बतलाया है उस तरह से उन शब्दों को लिखकर भी इसके मूल भाव को लिख सकते हैं। तो ये अक्सर पूछा नहीं जाता है, लेकिन जो इसका मुख्य क्वेश्चन है उसका मैं आंसर आप लोगों को दे देता हूँ। क्वेश्चन नंबर फाइव भाषा अध्ययन यहाँ पे व्याकरण से लिया गया है और इसमें विलोम शब्द मतलब उल्टा शब्द लिखने के लिए कहा गया है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के देता हूँ। यह है चैप्टर वन का क्वेश्चन आंसर। उत्तर दीजिए, कवि ईश्वर से क्या वरदान मांगता है? कवि ईश्वर से यह वरदान मांगता है कि हे ईश्वर, हमें अंधकार रूपी अज्ञान से बाहर निकालो और हमारे हृदय में ज्ञान रूपी प्रकाश भर दो। कवि किस प्रकार के मार्ग पर चलने की इच्छा प्रकट करता है? कवि सत्य के मार्ग पर चलने की इच्छा प्रकट करता है। अन्य लोगों के लिए कवि क्या कामना करता है? अन्य लोगों के लिए कवि यह कामना करता है कि सभी को सुख और शांति मिले, सबका जीवन खुशियों से भर जाए। और थ्री नंबर में जो भाव स्पष्ट करने के लिए कहा गया था, तो यहाँ पे पूरा कविता का लाइन मैंने लिखा नहीं है, यह अधूरा है। विजय, मृत्यु और यहाँ बीच में और लंबा है का नया विहान, अंत में ये लिखा हुआ है। यहाँ भावार्थ इस प्रकार है, कवि ईश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं कि हे प्रभु, हमें मृत्यु पर विजय प्राप्त करने का वरदान दो, हमें अमरता का वरदान दो। मृत्यु पर विजय का अर्थ है कि हम मृत्यु के भय को जीत जाएं, सत्य के मार्ग पर चलकर हम संसार में नया सवेरा ला सकें और लोगों का कल्याण कर सकें। तो इसका भावार्थ इस प्रकार से हो जाएगा। और पाँच नंबर भाषा अध्ययन, जिसमें विलोम शब्द लिखने के लिए कहा गया था, तो यहाँ पे इसका विलोम शब्द लिख दिया गया है, जैसे असत्य का सत्य हो गया, अमर मर्त्य हो गया, सुख दुख, भय निर्भय, अंधकार प्रकाश, शांति अशांति, मंगल अमंगल। तो यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगले वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।